Hello friends, welcome to CodeMeta channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं shipping की, कि हमारे जो woocommerce है उसके अंदर हम shipping को कैसे ऐड करते हैं, किस तरीके से हम shipping प्राइजेस को ऐड कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट स्टेट के लिए या कंट्री के लिए। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक CodeMeta चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन ज़रूर क्लिक करें। चलिए चलते हैं हमारे woocommerce में। यहाँ पे हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं किस तरीके से प्रोडक्ट ऐड करते हैं, कैटेगरी ऐड करते हैं, एट्रीब्यूट ऐड करते हैं और प्रोडक्ट किस तरीके से हमारे फ्रंट एंड पे हमें विजिबल होता है। साथ ही साथ हम किस तरीके से ऑर्डर करते हैं। अगर हम होम पेज पे जाएं और यहाँ पे देखें हम, तो हमारे पास लेटेस्ट प्रोडक्ट आया ये। इस प्रोडक्ट को हम ऐड टू कार्ट करते हैं, चाहे वो सिंगल प्रोडक्ट हो चाहे वो वेरिएबल प्रोडक्ट हो। हम इसे ऐड टू कार्ट कर लेते हैं। हमारे यहाँ पे जाते हैं, एक कोई भी अलग प्रोडक्ट ले लेते हैं, ब्लू ले लेते हैं और इसमें लार्ज ले लेते हैं। इसको ऐड टू कार्ट करते हैं हम। अब हमारे कार्ट में चलते हैं। नाउ हम देखेंगे यहाँ पे हमारे पास डायरेक्ट टोटल प्राइस आ गई और सब टोटल आ गया। हम चाहते हैं कि यहाँ पे, यहाँ हमारे चेकआउट के ऊपर हम shipping को लेके आएँ। किस तरीके से? अभी तक हमारे पास कोई shipping नहीं है, इसीलिए ये अगर हम चेकआउट करते हैं तो आगे चली जाती है, चाहे वो कार्ट पेज हो या चेकआउट पेज हो, यहाँ पे हमें कहीं भी shipping नहीं दिखेगी। नाउ हम चलते हैं backend में। Shipping को ऐड करने के लिए हम जाएंगे हमारे सेटिंग्स के अंदर, woocommerce settings में। सेटिंग्स में आकर हम जाएंगे shipping, shipping टैब में। यहाँ पे ये हमें कहता है कि आप अपना जोन सेट करो। यहाँ पे क्या बोला हुआ है, location not covered by your other zone. यहाँ पे लोकेशन हमने कवर नहीं करी है। सपोज़ करो मैं यहाँ फ्रंट एंड पे आता हूँ, मैंने हमारी अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट कर रखी है। अगर हम चाहते हैं कि हम इंडिया में हैं तो सबसे पहले हम जोनल नेम देंगे। इंडिया ले लिया हमने। यहाँ पे नेम आप कुछ भी दे सकते हो, लेकिन ये ध्यान रखना है कि जैसे ही आप नाम दोगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे रीजन आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आने के बाद मैं क्या देखता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास इंडिया कहाँ है, ये रहा इंडिया। इंडिया में अब क्या करा मैंने, एक तो ले लिया बिहार, एक ले लेता हूँ मैं गोवा और एक ले लेता हूँ मैं अपना पंजाब, ठीक। इसका मैंने मेथड ये shipping रीजन डाल दिए। अब shipping रीजन के साथ क्या करते हैं, लिमिट टू, अगर मैंने ये रीजन डाला है, अगर मैंने इस ऑप्शन को क्लिक किया तो यहाँ पे मैं उसका पोस्टल कोड डाल सकता हूँ कि बिहार के लिए कौन-कौन से पोस्टल कोड पे ये shipping जो जोन है अप्लाई होगा, इसकी जो shipping मेथड होंगे अप्लाई होंगे, या फिर गोवा के लिए कौन-कौन से कोड के ऊपर ये अप्लाई होगा। अदरवाइज़ क्या करना है, हमें इसे चूज़ नहीं करना है, ठीक है, इसको हम रहने देते हैं। हम चलते हैं shipping मेथड। Shipping के मेथड का नेम क्या डालते हैं। आप अगर फ्लैट है तो फ्लैट, फ्री है तो फ्री, और लोकल पिकअप है तो लोकल पिकअप, यानी आपके घर से ले सकती है, सिटी से। कोई बंदा आया, अगर आपने फ्लैट रेट दे दिया तो आप यहाँ पे फ्लैट ऐड करने के साथ साथ अपना अमाउंट डालोगे। फ्री कर दिया तो मतलब कोई भी shipping नहीं लगेगी। और जब भी आपके सिस्टम के अंदर shipping नहीं करनी होती आपको अप्लाई, तो आप ऑनलाइन प्रोसेस के अंदर उसे फ्री shipping से सेलेक्ट करके मेथड बना के सारे स्टेट या कंट्रीज़ या रीजन जो है जहाँ भी आपको लगानी है वहाँ पे आप फ्री shipping लगाओ। लोकल पिकअप के अंदर ये होता है कि बंदे को आपके जो लोकल जहाँ पे आप अवेलेबल हो वहाँ से आके उसे पिक करेगा, shipping वहीं से लेगा वो, ठीक है। तो ये तो बहुत कम होती है, हम फ्लैट रेट पे चलते हैं, ऐड करते हैं फ्लैट रेट का shipping मेथड। जैसे ही हमने फ्लैट रेट का shipping मेथड ऐड किया, ये हमें कहता है कि अब आप इसे एडिट करो, क्योंकि ये ऑलरेडी ऑटोमेटिक से। अब ये क्या होता है, टैक्सेबल है, नॉन नन है। अब जो हमारी shipping है अगर वो टैक्सेबल नहीं है तो नन से सेट करेंगे, टैक्सेबल है तो ज़ीरो कर देंगे। नन करते ही ये इस तरीके से चेंज हो रहा है। अब यहाँ पे हम shipping प्राइस क्या डाल देते हैं, उन स्टेट्स के लिए टेन रुपीज़ की डाल देते हैं। फ्लैट रेट है यानी फिक्स रेट है। अब इसकी जो shipping का नाम होगा वो इसी से ही आएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या ले लिया मैंने, इंडिया। इंडिया में मैंने लिया था बिहार, गोवा और क्या लिया था यहाँ पे पंजाब, ठीक है। इसको ऐड कर दिया। नाउ ये सेव हो गया shipping मेथड, ठीक। अब क्या करना है हमें, वापस से shipping जोन में चलते हैं हम। Shipping जोन में जाने के बाद हम वापस से shipping जोन ऐड कर देते हैं, जिसके अंदर हम क्या ले लेते हैं, राजस्थान, इंडिया, और इसको क्या ले लेते हैं, आर ए जे ले लेते हैं, ठीक है। इसमें सिर्फ हम राजस्थान डालेंगे, ठीक है, राजस्थान डाल दिया। राजस्थान के लिए shipping मेथड ऐड करते हैं हम, यहाँ पे फ्लैट रेट ले लेते हैं वही, और सॉरी ये आ गया। इसमें फ्लैट रेट में हमने क्या डाल दिया, ट्वेंटी डाल दी, प्लस हम यहाँ पे एक और ऐड कर देते हैं मेथड कि यहाँ पे फ्री shipping भी दिखे, ठीक है। तो हम फ्री shipping भी दिख गई। अब इसको एडिट करेंगे तो एन आ जाएगी। Free shipping, free shipping require minimum order amount, ये ये अगर मिनिमम ऑर्डर अमाउंट आपका क्या है, हज़ार है, तो ही ये अप्लाई होगा, ठीक है। अब कूपन डिस्काउंट्स ये हम अप्लाई नहीं करते, कूपन की बात हम आगे आने वाली वीडियो में करेंगे किसी में। अभी हम फ्री shipping ले ली और ये ले लिया, ठीक है। मिनिमम थाउजेंड ऑर्डर पे फ्री shipping आएगी, हमने ये मान लिया। अब अब चलते हैं shipping ऑप्शंस में। shipping ऑप्शन में क्या दिखता है हमें? shipping ऑप्शन में ये दिखता है हमें कि सबसे पहले कि जब shipping एनेबल होगी तो वो क्या होगा, हमें कार्ट पेज पे दिखानी है, यानी हमें यहाँ वाले पेज पे भी दिखानी है, तो हमें ये टिक करना पड़ेगा। Hide shipping cost until address it's entered. अभी क्या होगी, यहाँ पे अगर हम इसको रिलोड करेंगे तो shipping हमें दिखनी शुरू हो जाएगी, और जब तक दिखती रहेगी जब तक कि हम यहाँ पे एड्रेस एंटर नहीं कर देते, ठीक है। तो अब क्या हुआ, अभी ये चेक नहीं है, अगर ये चेक होता तो हमको ये एड्रेस वाली सेक्शन ये दिखता ही नहीं, ये shipping दिखती ही नहीं, यहाँ पे रेट ही नहीं दिखता हमें जब तक कि हम एड्रेस को एंटर नहीं करते, क्योंकि हम कोई सा भी एड्रेस एंटर कर सकते हैं, तो वो ले लिए। नाउ अब क्या करते हैं, देखा आपने कि यहाँ पे जैसे हमने shipping ऐड करी थी वो आने लग गई। अभी हम आगे भी देखेंगे। अब shipping default to customer shipping address, shipping किसके ऊपर अप्लाई होगी, कस्टमर एड्रेस की shipping पे और बिलिंग, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास सिर्फ एक बिलिंग है, चेकआउट के ऊपर हमने शिप, shipping एड्रेस अलाउड ही नहीं किया अभी तक, तो इसीलिए हमें बिलिंग एड्रेस को सेलेक्ट करके जाना पड़ेगा। फोर्स कर देते हैं तो shipping एड्रेस कस्टमर को एड्रेस करना ही पड़ेगा, ठीक है। इसको हमने सेव किया क्योंकि हमें वो दिख रही है। नाउ shipping क्लास, अब क्या होती है कि कहीं कहीं पे किसी प्रोडक्ट पे हम क्लासेस ऐड करते हैं। जब हम हमारे प्रोडक्ट्स पे जाते हैं तो बीच में हमारे पास आ रहा था एक कि प्रोडक्ट की क्लास क्या होगी, तो हमने क्या लिया, सिंपल ले लिया, ठीक है। स्लग सिंपल आ रहा है, this is testing simple class, ठीक। मैंने इसको क्या किया, सेव कर दिया shipping क्लास को। नाउ shipping क्लास सेव होते ही हम इसको फिर से एडिट करते हैं, कोई चेंज नहीं है। shipping ऑप्शंस में चलते हैं, लीव कर देते हैं इसको। देखो अभी भी यहाँ पे यही है। shipping जोन में चलते हैं हम, यहाँ पे हमारे पास दो आए, हमने क्या किया, इसको एडिट किया।
पहले वाले को एडिट कर रहे हैं हम। यहाँ पे हमारे पास ऐड shipping रेट कर देते हैं, फ्री shipping और फ्लैट है, लोकल पिकअप है, ये है फ्लैट एक और ऐड करते हैं हम। कोई चेंजेस देखते हैं यहाँ पे क्या हुआ, अब क्लासेस आ गई, ठीक है। देखो पहले तक ये चीज़ नहीं थी लेकिन अब क्लासेस आने लग गई। क्लासेस वाइज कॉस्ट करनी है, यानी सिंपल क्लास की कॉस्ट ऐड करनी है। अगर सिंपल है तो ये पाँच दे दिया, ठीक। अगर कोई क्लास नहीं है तो उसकी कॉस्ट क्या होगी, देखो यहाँ से ये कॉस्ट हट चुकी है, ठीक है, दस है, इसकी कॉस्ट दस रहेगी अगर सिंपल पे रहेगी। अब ये क्या रहा है कि क्लास के ऊपर करना है या फिर ऑर्डर के ऊपर करना है, तो हम इसे क्लास के बेस पे ही रख देते हैं। इसको सेव कर लेते हैं। अब हम नाउ क्या करते हैं, हम प्रोडक्ट्स में जाते हैं। हमारे पास एक टेस्टिंग प्रोडक्ट था, अभी हमने वेरिएबल प्रोडक्ट को ऐड कर रखा है, ठीक है। हम करते हैं टेस्टिंग प्रोडक्ट में। टेस्टिंग प्रोडक्ट में यानी सिंपल प्रोडक्ट में हम क्या करते हैं, हमारी क्लास को ऐड करते हैं। क्लास कहाँ ऐड होती थी, shipping सेक्शन में। यहाँ पे क्लास आती थी तो यहाँ पे सिंपल क्लास लेके हमने इसको अपडेट कर दिया, ठीक। अभी तक अब हम क्या देखेंगे हमारे पास क्या-क्या चेंजेस हुए, ठीक। हमने क्या किया, shipping से रिलेटेड सारे चेंज कर दिए हैं। यहाँ पे हमने दो फ्लैट रेट्स डाले हैं। अगर हमारे पास बिहार गोवा पंजाब आता है तो हमारे पास डिफ़ॉल्ट वाली एक चलनी चाहिए जिसमें हमारे पास दस रुपये की रेट है और यहाँ पे कोई shipping क्लास नहीं है। लेकिन अगर हमारे पास कोई क्लास लगी हुई है तो उसका टेन, टेन तो रहेगी रहेगी, नो shipping क्लास कॉस्ट। लेकिन अगर shipping क्लास आ गई तो वो सिंपल क्लास आ रही है तो पाँच आ जाएगी, ठीक। चलते हैं फ्रंट पे, इसको एक बार रिलोड कर लेते हैं, देखते हैं क्या होता है हमारे पास। ये आया हमारे पास कार्ट अपडेट हुआ, बीस आ गई। बीस कहाँ पे थी हमारी, यहाँ पे भी नहीं है हमारी, यहाँ पे भी नहीं है हमारी। बीस थी हमारी। बाहर चलते हैं, बाहर जाके हमारे पास थी राजस्थान वाली, इसको ओपन करते हैं। बीस हमारी यहाँ पे थी, बिल्कुल बीस यहाँ पे थी हमारी। तो हमारे पास राजस्थान का एड्रेस होना चाहिए, ये रहा राजस्थान देखो, ठीक है। तो ये राजस्थान का एड्रेस हो गया। अब हमें चाहिए कि यहाँ पे बिहार कर दें सबसे पहले, तो यहाँ पंजाब कर देते हैं, ठीक है, और इसको अपडेट करते हैं एक बार। पंजाब का अब कॉस्ट क्या आ गई, देखो दो रेट्स आ चुकी है अब, फ्लैट रेट आ गई और ये वाली रेट आ गई, ठीक है। तो इस तरीके से जो हमारी क्लासेस थी वो, ओ सॉरी, जो हमारी shipping थी वो दोनों आने लग गई अब हमारे पास, ठीक। पंजाब की shipping आ रही है और जो एक फ्लैट रेट हमने दूसरी बनाई थी वो भी आने लग गई, क्योंकि हमारे पास राजस्थान भी है यहाँ पे। अगर आप इसका पोस्ट कोड चेंज करोगे तो ये चीज़ें सेट हो जाएंगी। नाउ अब देखते हैं हम कि होता क्या है यहाँ पे जब हम इसका कंप्लीट आगे लेके चलते हैं। तो आगे आगे हम बीस तिरालीस, ठीक है, ये आ रही है। यहाँ पे हमें shipping नहीं दिख रही। अब क्यों? क्योंकि हमने क्या किया हुआ है, हमारी सेटिंग में जाके इसकी जो shipping थी उसको हमने कार्ट पेज पे एनेबल किया हुआ है, ये रहा, ठीक है। तो इसलिए ये हमें यहाँ नहीं दिख रही। नाउ अब क्या करते हैं, हम वापस बैक आते हैं और इसको दस की जगह बीस कर देते हैं। फोर्टी थ्री आ गई, आगे चलते हैं अब, फोर्टी थ्री आ गई और shipping डेट बीस। तो ये इस तरीके से चेंज हो गए। नाउ क्या करते हैं, हम वापस से बैक चलते हैं और क्या करते हैं, इस प्रोडक्ट को ओपन कर लेते हैं, प्लस इसको ऐड टू कार्ट करते हैं हम। कार्ट पेज में जब ये प्रोडक्ट आता है तो हम क्या करते हैं, ऊपर वाले प्रोडक्ट, रुको पहले ऊपर वाला प्रोडक्ट नहीं छेड़ेंगे, पहले देखते हैं अब shipping क्या चल रही है हमारे पास। टोटल ये आया, ये आ गई, चेंज एड्रेस करते हैं। देखो shipping अभी हमारे पास बीस रुपये लग रही है फ्लैट रेट, और ये राजस्थान की है, यहाँ पे हमने पंजाब किया हुआ है। इसको अपडेट करते हैं तो ये देखो फ्लैट रेट पच्चीस हो गई, ठीक है, और यहाँ पे जो पंजाब का तो वो दस, ये पच्चीस कैसे हुई? पच्चीस ऐसे हुई कि बीस रुपये तो इसकी और पाँच रुपये इसकी, ठीक है। पाँच रुपये कैसे, ये क्लास की, देखो पाँच रुपये कैसे पता लगेगी हमें, इसको हम हटा देते हैं प्रोडक्ट को। ये पंद्रह रुपये आ गई, ये दस रुपये आ गई, ठीक है। अब देखें आगे, अब ये हुआ कैसे हमारे पास। Shipping में हमने सिंपल क्लास सेलेक्ट कर रखी है, shipping classes में जाते हैं, यहाँ पे हमारी कोई सेटिंग थी नहीं, एक प्रोडक्ट ऐड है हमारे पास। यहाँ पे भी हमने कुछ ऐड नहीं किया हुआ। जोन्स के अंदर हमने किया था, यहाँ पे हमने किया था कि भैया अगर राजस्थान है तो हमें दो shipping दिखनी चाहिए। पहली shipping में हमने बीस रुपये यहाँ पे सेलेक्ट किए हुए हैं कि कॉस्ट बीस रहेगी, बाकी इसमें कोई क्लास नहीं दी हुई थी। लेकिन दूसरे वाली फ्री shipping में हमने ये टोटल अमाउंट भी सेलेक्ट किया हुआ था। हमारे पास यहाँ पे आते हैं हम, यहाँ क्या चेंजेस किए थे हमने देख लें एक बार। अगर हमने पंजाब किया हुआ है यानी पहला वाला किया हुआ है तो हमारी दो रेट्स हैं यहाँ पे, दस रुपये यहाँ की रेट है, दस रुपये तीनों की रेट है। दूसरी वाली रेट हमारी पंद्रह आई। देखो नाम से देख रहे हो तो दस रुपये वाली आ रही है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। फ्लैट रेट आ रहा है, एक बिल्कुल अलग आ रही है रेट, ये देख ये वाली। तो ये कैसे आ रही है, दस रुपये ये है, ठीक है, कॉस्ट, और पाँच रुपये इसकी कॉस्ट है। अगर मैं इसको ट्वेल्व कर दूंगा, अब इसको रिलोड कर दूं तो देखो क्या होगा, सेवनटीन हो गई, ठीक है, यानी आपकी एक्स्ट्रा shipping अप्लाई हो गई, ठीक है। आपकी जो ये थी कॉस्ट ये तो आएगी ही आएगी, लेकिन ये जो कॉस्ट है यानी जो एक्स्ट्रा क्लास जो बनाई है हमने, यानी एक्स्ट्रा shipping की जो क्लास बनाई है उसकी कॉस्ट अप्लाई हो गई, ठीक है, यानी दो shipping की कॉस्ट ऐड हुई है। अगर किसी प्रोडक्ट में हमें दो ऐड करनी है, यानी जो डिफ़ॉल्ट वाली shipping है वो भी दिखानी है और एक्स्ट्रा भी ऐड करनी है, तो हम इस चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम दो shipping कॉस्ट अप्लाई कर सकते हैं स्पेसिफिक जगह पे। होप दोस्तों आपको समझ आया होगा किस तरीके से हम प्रोडक्ट पे shipping ऐड करते हैं, क्लास ऐड करके क्यों हम shipping को जो होती है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं किसी स्पेसिफिक प्रोडक्ट के लिए। जो हमारा वेरिएबल प्रोडक्ट होता है उस पर shipping कैसे ऐड होती है, या हम सिंपल प्रोडक्ट पे shipping कहाँ से ऐड कर सकते हैं, या फिर हम सारे प्रोडक्ट के लिए किस तरीके से कंडीशंस को अप्लाई कर सकते हैं, हम स्टेट कैसे दे सकते हैं, कंट्री कैसे दे सकते हैं, जोन्स के अकॉर्डिंग ऑप्शंस में कैसे चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम shipping का काम करते हैं। अगर आपको एक्स्ट्रा shipping चाहिए जैसे वेट के अकॉर्डिंग या फिर हर प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग, तो उसके लिए आपको प्लगइन से जाना पड़ेगा, कोई पेड प्लगइन के थ्रू जो हमारी फीचर्स, जो shipping फीचर फंक्शनैलिटी होती है उसको एनहेंस कर दे, या फिर हमें कस्टम कोड करना पड़ेगा। कोड को लेके हम shipping की बात करेंगे अपने डायनेमिक सेक्शन में, जहां पे हम अपनी खुद की एक एक्स्ट्रा shipping और उसकी कॉस्ट अप्लाई करेंगे और देखेंगे कि वो किस तरीके से होती है, जिसे हम सिंपल कोड बोलेंगे कि एक सिर्फ स्पेसिफिक जो कस्टम shipping होती है वो अप्लाई करने के लिए, मल्टीपल्स नहीं। उसके अंदर क्या होगा कि आप अपने हिसाब से shipping की कॉस्ट चेंज कर सकते हो या अप्लाई कर सकते हो। अगर यूज़र फ्रेंडली नहीं रहेगा वो कोड, कहने का मतलब ये है कि अगर किसी कस्टमर को जो अपना एक साइट का ओनर है उसे ऐड करनी है तो वो backend से नहीं ऐड कर पाएगा। वो अगर developer है या कोई जो नोन पर्सन है जिसे कोड के बारे में आइडिया है, जिसने कोड सीखा हुआ है, तो ही वो उस चीज़ को चेंज कर सकता है, अदरवाइज़ नहीं। बात करते हैं उन सब की हम अपने डायनेमिक सेक्शन में आने वाली वीडियो के अंदर। अभी आपको ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। और वापस से अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ CodeMeta चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.